दोस्तों, रोज डे प्यार और स्नेह व्यक्त करने का एक खास दिन होता है। इसे हर साल 7 February को सेलिब्रेट किया जाता है। इसी से वैलेंटाइन वीक की शुरुआत हो जाती है। इस खास दिन पर लोग अपने प्रियजनों को गुलाब के फूल देकर अपने प्यार का इजहार करते हैं। दरअसल, गुलाब प्यार का प्रतीक माना जाता है। यही कारण है कि रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए प्रेमी जोड़े एक दूसरे को गुलाब देते हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि रोज डे का इतिहास मुगल काल से ही जुड़ा है। ऐसा कहा जाता है कि मुगल बेगम नूरजहां को लाल गुलाब बहुत पसंद था और उनके पति हर दिन एक टन फूल अपनी बेगम को खुश करने के लिए भिजवाते थे। इससे नूरजहां बेहद प्रसन्न हो जाती थी। इसके अलावा कहा यह भी जाता है कि महारानी विक्टोरिया के समय में लोगों ने एक दूसरे को खुश करने के लिए फूल देने की शुरुआत की थी। इस तरह ये प्रथा धीरे धीरे प्यार के इजहार के लिए काफी लोकप्रिय हो गई। कहते हैं तभी से प्रेमी जोड़ों के बीच गुलाब देने की परंपरा चली आ रही है। दोस्तों, लेकिन गुलाब का फूल सिर्फ अपने पार्टनर को ही नहीं, बल्कि आप अपने करीबी दोस्त को भी दे सकते हैं। हर एक रंग के गुलाब का मतलब अलग होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको वैलेंटाइन डे पर अपने दोस्तों, अपने परिवार वालों और अपने प्यार को देने के लिए हर एक गुलाब के रंग का मतलब बताएंगे। तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। पीला गुलाब दोस्ती की निशानी। वैलेंटाइन डे के दौरान पीला गुलाब अपने दोस्तों को देना दोस्ती की निशानी होती है। यह आप अपने बेस्ट फ्रेंड को भी दे सकते हैं। इससे आपके रिश्ते की मजबूती को देखा जाता है। गुलाबी गुलाब। लाल गुलाब के अलावा गुलाबी गुलाब भी काफी खूबसूरत और आकर्षक लगता है। ये खुशी का प्रतीक होता है। यह आप अपने भाई बहन, दोस्त, टीचर, माता पिता को दे सकते हैं, जिससे आप उनके लिए अपनी स्नेह को दिखा सके। सफेद गुलाब। वैसे तो लोग ज्यादातर सफेद गुलाब अवॉइड करते हैं, लेकिन ये शांति, यूनिटी का प्रतीक होता है। अगर आप किसी से माफी मांगना चाहते हैं और पुराने गिले शिकवे हटाना चाहते हैं तो आप सफेद गुलाब का इस्तेमाल कर सकते हैं। लाल गुलाब। लाल गुलाब प्रेम का प्रतीक होता है। बता दें कि वैलेंटाइन वीक के दौरान लाल गुलाब का मतलब रोमांटिक और प्यार से भरा हुआ होता है। आप अपने लव पार्टनर को लाल गुलाब दे सकते हैं और अपनी भावनाओं के बारे में बता सकते हैं।